नमस्कार जोस्तो रादे रादे तो आज के वीडियो में पर डिसक्स करेंगे C.A. final जो DT का January 21 का paper था वो कैसा था? New course का कैसा paper था? Old course का कैसा paper था? वो discuss करेंगे. Question कहां से थे? ABC analysis के coding कितना था? वो सारे चीजर डिसक्स करेंगे. सबसे पहले मैं बता दूँ आपको यह पूरा-पूरा paper DT का एज पर ABC analysis था? Old course, new course दूनों का एज पर ABC analysis paper था DT का आप भी match कर सकते हो ABC analysis आपको paper मिलेगा. दूसरा question New course में जो question थे? New course की बात करूँ तो मैं लगबग 80% question आपको similar question आपको question bank में मिल जाएंगे. जो question bank में बिलकुल free है वो आप कहीं से भी जाके देख सकते हो जो descriptive part था, DT का new course का मैंने descriptive part देखा, काफी easy paper था DT का descriptive part new course का और लगबग काफी सारे question question में similar question थे similar question कोर्ष प्लस मेंट का similar question आ गया था, DTWA का same to same type का question आ गया था, इस के अलाबा, AMT का question similar type का question था, तो बिलकुल same question था काफी easy descriptive part था, काफी easy descriptive part था, लेकिन DT के old course की बात करे, old course की बात करे, तो यह अबबबबबरेच था, इसमें international tax वाले question थे, तो वो simple, simple थे, international tax वाले question easy थे, लेकिन DT वाला part tough था, थोड़ा assessment appeal में से उन्होंने पुछा tough था, बाकि DT new की बात करे, descriptive part easy था काफी, MCQ की बात करू, DT के new में, तो वो अबबबरेच जरूर थे, वो अबबबरेच थे, थोड़े tough भी थे, कुछ, और time consuming भी थे, तो MCQ के का new paper था, new course का, वो थोड़ा lengthy हो गया, लेकिन old course के MCQ ठीक थे, old course में MCQ ठीक थे, लेकिन DT वाला part था, DT का, यह descriptive part था old course का, वो tough था, अब एक पर देख लेते हैं, एक बार आपन, DT का new course का paper देख लेते हैं, मैं पास new course का paper अभी है, PDF में, तो एक बार यह अपन देख लेते हैं, पहला question अपना, जो आता है, total income निकालने का company का, fix question, वो question था, आपको कुछ adjustment दमने थे, तीन, चार, तीन, चार, तीन, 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 इसमें, एक deduction का point था, ATJWA, जो मैंने important बताया था, मैंने बताया था, deduction सारी important नहीं होती, कुछ deduction पूछा जाता है, जो total income का question आता है, उसमें ATJWA, पूछ लेते हैं, कभी ATGGA, GGB, GGC बगरा, पूछ लेते हैं, और कुछ deduction जो मैंने बताया था, ATC, ECCD, या ATD बगरा, या ATT, T बगरा, या ATQQB बगरा, वो ATJWA बगरा में काम आती है, तो ATJ के deduction दे रखी थी, question अच्छा था, एक दो adjustment अच्छे था, इसमें, और काफी सारे इसमें adjustment बताया, चार पाच adjustment था, आपको question मैं मिल जाएंगी, किसी ने किसी question में आप चेक कर लेना, PGBB वाले chapter में जाके, और assessment of various entity में भी 2-3 question है, PGBB के, वो check कर लेना, आपको मिल जाएंगे, दूसरा question, as it is question bank में आपको मिल जाएंगे, और ये एना टक्सेशन का question था, और काफी, मतलब कुछ क्या, काफी सारे point ये, similar question था, question bank में ऐसा, similar question आपको मिल जाएंगे, 3 का A, ऐसे trust के काफी सारे question है, उसमें से मिल जाएंगा, एक point इसमें extra-eat किया था, बाकी तो लगबग same question था, एक गया दो point इसमें extra-eat थे, बाकी similar question आप इसा question आपको question bank में मिल जाएंगा, दो country वाला, इसके बाद fourth का A, TDS का question था, TDS के तो काफी सारे question में आपको बताएंगे, तो question bank मिल जाएंगे, इसके बाद जो B वाला question था, इसमें, ये arm's land price निकालने का था, और ये question थोड़ा सा change था, question bank में एस type का similar question नहीं है, थोड़ा वो मिल जाएगा, बाकी concept अगर आपने देख रखे हैं, मैंने एक revision भी करवाया था, आपको last day revision उसमें, transfer pricing अगर वो देख रखे हैं, तो आराम से इस question वो कर सकते थे, जागा technical question नहीं था, transfer pricing का, 5 का A, ये question, question bank में है, section 292 B का, section 292 B का, जो question 292 B वाला section होता है, उसका question है, त तो ये question आपने देख रखा होगा, same to same question, question bank में भी है, institute के module में भी है, इसके बाद, जो B वाला question है, इसमें, ये case law के उपर वेच था, B वाला question, और C वाला question इसमें, case law के उपर वेच था, आपको तीन में से दो करने थे, मैंने बाता है, case law का वेटे चान नमर का होता है, इ question आराम से कर सकते थे, अगर revision video नहीं देखा, खाली question देखा है, तो दिक्कत आ सकती थी, एक दो point इसमें नहीं थे, question bank में question है, cooperative society का वो बिल्कुल similar नहीं है, लेकिन वो इस वाले question में कुछ point नहीं थे, अगर revision video देखा, reduction वाला, तो उसमें पूरा cover था ये वाला, इसके बा question का दोनों का दोना adjective number 20 में आया हुआ है, वहां आपको मिल जाएंगे, और question bank में भी cover है, question, इसके बाद B, 6 का B, ये cost plus method का question था, question bank में adjective question आपको मिल जाएगा, cost plus method, number 16 का question है, number 16 का question, similar यहां दे दिया इन्होंने, तो ये paper था, पूरा का पूरा ABC analysis था, 12 नमर का transfer pricing, descriptive आट की इसके अलावा, 8 नमर का TDS था, 8 नमर का trust था, और 14 marks का PGPB वाला question था, और 8 नमर का AMT था, तो पूरा का पूरा ABC analysis था, और मैंने बताया था, आपको assessment, appeal, penalty वगर ये सब मिला के 10 बारा नमर के आते हैं, वो 10 बारा नमर के थे, वो सारे के सारे मिला के, इस बार इसमें गार का question नहीं आया, गार का question नहीं लेकिन इसमें MCQ जो थे, MCQ toughs थे, MCQ above average थे, और कुछ MCQ काफी जाए और time consuming थे, तो उसके according ये paper average था, DT के new course का, अगर आपने ABC analysis देखा, revision वीडियो देखे हैं, और अगर आपने question बेंग किया है, तो आराम से DT के paper में, आप 70 less में आपसे score कर स सकते हैं, हाँ, DT वाला part काफी toughs था, उसमें, DT वाला part काफी toughs था, कुछ question उन्होंने अच्छे पूछे हैं उसमें, लेकिन MCQ उसके average थे, MCQ में कोई दिक्कत नहीं थी, और उसमें assessment बगरा के question भी पूछे गए हैं, थोड़े, अब आते हैं इन direct text का ABC analysis पे, इन direct text में आ थोड़ा देखना, indirect text का, थोड़ा बहुत मैंने change गिया था, उसमें, तो उस according आप देख लेना, custom में मैंने कुछ topic बताये थे, कुछ special topics भी बताये थे, chapter के अंदर से, तो वो topic देख लेना, कुछ chapter देख लेना, जो मैंने बताये थे, देखो मैंने यहां दिखा रखा रखा देख लेना, custom की आज, और कल फिर GST स्टार्ट कर देना, GST में आपने जो पढ़ रखा है आप तो वो पढ़ लेना, अगर SM पढ़ रखे तो वेस्ट है, SM में 400 टेबल पढ़ रखे तो काफी वेस्ट है, इसमें सबसे पहले value supply, input, text credit और exemption, यह तीन ऐसे chapter है, जिनको पढ़ रखा है, हाइलाइट करवा के, वो कीवर्स का PDF देख लेना, टेलीक्रम चैनल में आपको मिल जाएगा, इसके अलावा फिर मैंने चेप्टर बताया थे, RCM, Composition, Levy, Chapter 3 के दो टोपिक बताये थे, Negative Use Chapter 2 में बतायी थी, Composite and Mixed Supply Chapter 2 में बतायी थी, Time of Supply, Place of Supply, Refunds वग इसके बाद इन चैप्टर को छोड़के जो बच गए वो सारे C है, Category C में अगर टाइम मिल जाए तो देख जाना, नहीं मिले, तो कम से कम कोश्चन देख जाना हूंके, 15-20 नमर के उनसे बी कोश्चन आने के इसके बाद इसके बाद इन चैप्टर को छोड़के जो बच ग आनके फुल चांस होते हैं, तो इस तरह इसा आपको करना है, GST में section नमर लिखने की requirement नहीं होती, rule नमर लिखने की requirement नहीं होती, notification नमर, कुछ मत लिखना, आपको पूरे marks लेंगे, इसके लाब working mode ज़रूर बनाना, GST में कोई भी question करते हो, जैसे मानलो ये question किया, इसके नी इन्हों ठीक दिया है, new course की बात करें, old course का इन्हों ने above average दिया है, लेकिन new course की बात करें, तो ठीक paper दिया है, और उस दिन मैं जो last paper हुआ था अपका elective paper, इसका paper, उसका मैं review नहीं कर पाया था, क्योंकि काफी सारी calls थी, काफी सारी students की, तो उसके regarding मैं बता देता हूँ, elective paper में, कैसे paper थे elective के, तो इसका paper normal paper था, इसका मैं अगर notes वगरा कर रखे थे, या steady matter कर रखे थे, लेकिन elective की बात करें, तो RM का tough था, और financial service capital market का, दोनों paper काफी tough थे, इसके अलावा international text सबसे simple paper था, सारी case study, almost सारी case study repeat थी, मतलब अगर international text में आगर case study कर ली आपने institute वाल free में शेयर कर रखा है, अगर आपने वो कर लिया, तो इस international text paper थे 90 plus माथ आप आराम से लिया होगे, 90 plus कुछ case study थे, तो तीन case study थे, जो कूरी को पीपेश थी, इसके अलावा उसके बाद, जो आपका paper रखे एकोनोमिक लोग, वो भी easy paper था, वो simple paper था, एकोनोमिक लोग था, और RM और आपका FSCM, वो टफते, मैंने फिर से बोलता हूँ, आप FSCM का भी मतले ना, सबसे बेकार subject है FSCM, जिसमें भी ले रखी है, उसको इक पर ignore करो FSCM को, और एक जो multi-disciplinary वाला subject होता है, दो subject सबसे बेकार है, बाकी 4 में से आप कोई सा भीलो, वो आपकी किस्मत की बात है, यह था elective का review जो मैंने आपको बता दिया, बाकी मैं एक अलग से वीडियो और बना दूँगा, क्योंकि काफी सारे students के May 21 के लिए message आ रहे है कि question bank कब आएगा, कब कौन सा question bank आएगा, तो उसका अलग से वीडियो आ जाएगा कि कौन सा question bank कब आएगा, कौन सा question bank कब आए Revision वीडियो भी मैंने जो डाल रखे है, DT के लगबग, मैंने upload कर दिये, DT वाले पार्ट के, International Tax वाले पार्ट के बच्चे हूँए, वो मैं upload कर दूँगा, DT वाले पार्ट का भी एक पच्चा हूँए, वो upload कर दूँगा, इसके लाबा, SFM के revision वीडियो जो बच्चे हू तो आज के लिए इतना ही, Thank you so much.